नमस्कार, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel INFO ACADEMY पर। और आज की इस वीडियो में आप एक भर्ती के नए नोटिफिकेशन के बारे में जानेंगे। ये जो भर्ती का नया नोटिफिकेशन है, यह college of vocational study new Delhi के द्वारा जारी किया गया है और यह कॉलेज जो है यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली के अधीन आता है। और जो ये ऑफिशियली जो है ये एम्प्लॉयमेंट नोटिस है, वो एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ जो सत्ताईस नवंबर से लेकर तीन दिसंबर का जो ऑफिशियली एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ है उसमें यह पब्लिश हो चुका है। और इन सभी पदों के लिए आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन जमा करवानी पड़ेगी। ऑफलाइन एप्लीकेशन के लिए इसमें हिदायत नहीं दी गई है, केवल और केवल ऑनलाइन एप्लीकेशन ही आपको जमा करवानी पड़ेगी। इस एडवर्टाइजमेंट के तहत जो पोस्टें निकाली गई हैं वो किस श्रेणी की हैं और कौन-कौन से पद हैं, वो सारी जानकारी आप इस वीडियो के माध्यम से प्राप्त कर पाएंगे। तो वीडियो के अंत तक जरूर बने रहें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करते रहें ताकि आपको इस प्रकार के जॉब के छोटे बड़े नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले इस चैनल के माध्यम से मिलते रहें। चलिए आगे की वीडियो देखते हैं कौन-कौन से पद एडवर्टाइजमेंट की गई हैं। सबसे पहले जो हिदायत दी गई है कि इन सभी नॉन टीचिंग पोस्टों के लिए रेगुलर बेसिस की ये पोस्टें हैं और ऑनलाइन एप्लीकेशन आपको सबमिट करनी पड़ेगी। ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट करने के लिए जो college of vocational study new Delhi की जो ऑफिशियल Website है W W W dot C V S dot E D U dot I N, इस Website के ऊपर जाकर आप फुल एडवर्टाइजमेंट और इसी Website के ऊपर जाकर आप ऑनलाइन एप्लीकेशन अपनी सबमिट कर सकते हैं इन सभी पदों के लिए। सबसे पहला जो पद है वह है लाइब्रेरियन का एक पद है जो कि एकेडमिक पे लेवल टेन की वैकेंसी है। इसके बाद सेक्शन ऑफिसर के दो पद हैं जिसमें जनरल श्रेणी के लिए एक है, एससी के लिए एक है। और एज लिमिट की बात करें अठारह से पैंतीस वर्ष के बीच के कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे और पे लेवल सेवन की वैकेंसी है। सीनियर पर्सनल असिस्टेंट की एक वैकेंसी है जो कि जनरल श्रेणी के लिए अठारह से पैंतीस वर्ष के बीच के अप्लाई कर पाएंगे और लेवल सेवन की वैकेंसी है। सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट कंप्यूटर की एक वैकेंसी है जो कि जनरल श्रेणी के लिए है और पे लेवल सिक्स की वैकेंसी है। इसी प्रकार सीनियर असिस्टेंट की दो वैकेंसी है, दो वैकेंसी में एक एससी श्रेणी के लिए है और एक हैंडीकैप्ड श्रेणी के लिए है। अठारह से तीस वर्ष के बीच के जो कैंडिडेट हैं वो अप्लाई कर पाएंगे और लेवल सिक्स की वैकेंसी है। इसी प्रकार असिस्टेंट की एक वैकेंसी है जो कि ओबीसी श्रेणी के लिए आरक्षित रखी गई है और अठारह से तीस वर्ष के बीच के जो कैंडिडेट हैं वो अप्लाई कर पाएंगे। लेवल फोर की वैकेंसी है। एमटीएस लाइब्रेरी अटेंडेंट की कुल तीन वैकेंसी हैं जिसमें जनरल श्रेणी के लिए एक है, ओबीसी के लिए एक और एक हैंडीकैप्ड श्रेणी के लिए आरक्षित रखी गई है। लेवल वन की वैकेंसी है, कुल तीन वैकेंसी है। इस प्रकार आप इन सभी पदों के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट कर पाएंगे। ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट करने के लिए आपको कॉलेज की जो ऑफिशियल Website है C S V dot E D U dot I N पर जाकर आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। और जो आपको फ़ीस पेमेंट करनी पड़ेगी पाँच सौ रुपये जनरल और ओबीसी के जो कैंडिडेट हैं उन्हें पाँच सौ रुपये प्रति एप्लीकेशन फ़ीस के रूप में पे करने पड़ेंगे। और जो कैंडिडेट एससी, एसटी और वोमेन कैंडिडेट हैं, हैंडीकैप्ड कैंडिडेट हैं, उन्हें किसी भी प्रकार की कोई एप्लीकेशन फ़ीस नहीं पे करनी पड़ेगी। ऑनलाइन एप्लीकेशन पंद्रह बारह से स्टार्ट हो जाएंगी, जो नहीं सॉरी पंद्रह बारह यानी कि पंद्रह दिसंबर 2021 तक अपनी आप ऑफलाइन जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है वो सबमिट कर पाएंगे। पंद्रह दिसंबर के बाद आप अपनी ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट नहीं कर पाएंगे। उससे पहले पहले आप इन सभी पदों के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट कर सकते हैं। इस प्रकार आप इन सभी पदों के लिए पंद्रह दिसंबर से पहले अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट कर दें। इसके बाद, क्योंकि इसके बाद आप अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट नहीं कर पाएंगे। आज की वीडियो में बस इतनी इन्फॉर्मेशन। आप चैनल पर बने रहें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करते रहें।